Welcome to Care4Studies. तो आज हम पढ़ेंगे Unit - 1 Number System के एग्जाम्पल नंबर 6, 7, 8 और 9, जो कि NCERT book में Page Number 11 और Page Number 12 पर दिए हुए हैं। तो स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल नंबर 6 के साथ। Show that 3.142678 is a rational number. In other words, express 3.142678 in the form of p by q, where p and q are integers and q is not equal to 0. तो हमें यहाँ पर ये जो नंबर दिया है उसको हमें प्रूव करना है कि वो एक रैशनल नंबर है। अब रैशनल नंबर कोई भी कब होता है? जब वो हम p by q की फॉर्म में लिख दें। तो हमें यहाँ क्या करना है, इस नंबर को हमें p by q की फॉर्म में लिखना है। तो कैसे लिख सकते हैं हम? अब ये एक हमारे पास एक डेसिमल एक्सपेंशन दिया है और डेसिमल के बाद कितने डिजिट हैं यहाँ पर? 6 डिजिट हैं डेसिमल के बाद। तो हम इसे और किस तरह लिख सकते हैं? हम यहाँ पर डिवाइड करके अब 1 के आगे उतनी ही जीरो लिखते हैं। तो 3.142678 को हम 3142678 डिवाइडेड बाय 10 लाख भी लिख सकते हैं। यहाँ नीचे डिनोमिनेटर में 6 जीरो लगा दिए हमने। तो अब ये क्या हो गया, ये हमने p by q की फॉर्म में एक्सप्रेस कर दिया, और क्योंकि अब ये हमने p by q की फॉर्म में एक्सप्रेस कर दिया इसीलिए ये क्या है, hence it is a rational number. तो अब पढ़ते हैं example number 7। Show that 0.333 and so on, that is 0.3 bar, can be expressed in the form of p by q, where p and q are integers and q is not equal to 0. तो अब यहाँ पर हमें 0.3 बार को p by q की फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। तो क्या करेंगे हम इसमें, सबसे पहले जो हमें नंबर दिया होता है उसको हम x के बराबर लेट कर लेते हैं। तो जितने भी इस टाइप के क्वेश्चन होंगे, पहला स्टेप आप यही करोगे, जो आपको नंबर दिया हुआ है उसको आप x के बराबर लेट कर लोगे और उसको वो जो इक्वेशन आएगी आप उसे लेट कर लोगे कि वो है इक्वेशन नंबर 1। उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद जितने भी नंबर के ऊपर, जितने भी डिजिट के ऊपर बार है, तो हमारा सेकंड स्टेप ये होता है कि हम वो जो डिजिट हैं जिन पे बार है उनको हम पॉइंट से आगे ले आए, डेसिमल प्लेस के पहले हम उन्हें शिफ्ट कर दें। तो अब वो कैसे करेंगे हम, यहाँ पर सिर्फ एक डिजिट के ऊपर बार है, सिर्फ 3 के ऊपर बार है, तो क्या करेंगे हम यहाँ पर 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे जिससे एक 3 डेसिमल प्लेस से पहले शिफ्ट हो जाए। तो अब x को हमने 10 से मल्टीप्लाई करा तो आ गया 10x, और 0.3 बार को हम अगर 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 3.3 बार। अब नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, हम फर्स्ट इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे सेकेंड इक्वेशन में से। तो जब हम ten x is equal to three point three में से x is equal to zero point three bar minus करेंगे तो क्या आएगा, टेन एक्स में से x गया, बचता है नाइन एक्स। इसी तरह थ्री पॉइंट थ्री बार में से जीरो पॉइंट थ्री बार माइनस होगा तो ये बार वाले टर्म्स तो कट गई आपस में, कितना बचा, सिर्फ थ्री बचा। तो क्या इक्वेशन आ गई अब हमारे पास, हमारे पास आ गई equation nine x is equal to three. अब ये हम सॉल्व कर देंगे और x की वैल्यू निकाल देंगे। नाइन एक्स अगर थ्री के बराबर है तो x किसके बराबर होगा, तो x बराबर होगा थ्री डिवाइडेड बाय नाइन। इसको अब हम सिंप्लीफाई अगर करेंगे थ्री डिवाइडेड बाय नाइन को तो क्या आया, थ्री कॉमन है दोनों में, कट जाएगा, आंसर आ गया वन डिवाइडेड बाय थ्री। तो x आ गया वन डिवाइडेड बाय थ्री। तो हम जीरो पॉइंट थ्री बार को वन बाय थ्री भी लिख सकते हैं। Therefore on converting zero point three bar in the form of p by q we get one divided by three. Example number eight, show that one point two seven two seven two seven and so on, that is one point two seven bar, can be expressed in the form of p by q, where p and q are integers and q is not equal to zero. अब ये भी पिछले बार वाला जैसा ही एग्जाम्पल है, उसमें हमें 0.3 बार को p by q की फॉर्म में कन्वर्ट करना था। अब यहाँ क्या आ गया, यहाँ आ गया 1.27 बार। तो क्या करना था, पहला स्टेप वही रहेगा, हमने 1.27 बार को x लेट कर लिया और लेट कर लिए इक्वेशन है नंबर वन। अब क्योंकि यहाँ पर दो डिजिट के ऊपर बार लगा है, 27 के ऊपर बार लगा है ना, तो हमारा अब मोटिव ये है कि हम ये जो 27 है इसे डेसिमल पॉइंट से पहले शिफ्ट कर दें। अब दो डिजिट को अगर हमें शिफ्ट करना है डेसिमल प्लेस से पहले, तो कौन से नंबर से हम मल्टीप्लाई करेंगे इस इक्वेशन को, तो इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे 100 के साथ। तो on multiplying both sides by 100 we get, अब दोनों साइड्स को जब हमने 100 से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या आया हमारे पास, 100x आ गया और इधर क्या आ गया 127.27 बार। अब ये जो 27 है ये दोनों नंबर्स शिफ्ट हो गए डेसिमल पॉइंट से पहले, इसको मैंने लेट कर लिया, यह है इक्वेशन नंबर टू। अब जैसे हमने पहले करा था सेम स्टेप्स वही फॉलो होंगे, हम फर्स्ट इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे सेकेंड इक्वेशन में से। तो अगर 100 में से 100x is equal to one one twenty seven point two seven bar में से मैं अगर फर्स्ट इक्वेशन जो कि है x is equal to one point two seven bar, ये अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर दूं तो क्या आएगा, 100x में से x गया 99x बचा। ऐसे ही 27 बार 27 बार तो आपस में कैंसिल हो गया, जीरो आ गया। अब 127 में से अगर 1 जाएगा कितना बचेगा, 126। तो इक्वेशन क्या आ गई हमारे पास, इक्वेशन आई हमारे पास 99x is equal to one twenty six, अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हम x को वेल x की हम यहाँ पर अब वैल्यू निकाल लेंगे, सॉल्व कर लेंगे हम इस इक्वेशन को। तो क्या आएगा, x is equal to 126 divided by 99 which is equal to 14 divided by 11। तो 126 डिवाइडेड बाय 99 को जब सिंप्लीफाई करेंगे तो आ जाएगा 14 डिवाइडेड बाय 11। तो हम 1.27 बार को 14 डिवाइडेड बाय 11 भी लिख सकते हैं। Therefore, on converting 1.27 bar in the form of P by Q, we get 14 divided by 11. तो हमें आंसर यहाँ मिलेगा 14 divided by 11. Now coming to example number 9, show that 0.235, 35, 35 and so on is equal to 0.235 bar can be expressed in the form of P by Q, where P and Q are integers and Q is not equal to 0. अब इसमें हमें क्या करना है, हमें एक नंबर दिया हुआ है 0.235 बार और इसको हमें P by Q की फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो सारे स्टेप्स बिल्कुल पहले एग्जाम्पल की तरह ही होंगे, बस एक इसमें छोटा सा चेंज ये आ जाता है। यहाँ पर अगर आप गौर से देखो, इस नंबर में डेसिमल के बाद जितने नंबर हैं सभी के ऊपर बार नहीं है। प्रीवियस एग्जाम्पल जो हमने पढ़े थे 0.3 बार, तो पॉइंट के बाद जितने भी डिजिट थे सबके ऊपर बार था, लेकिन यहाँ पर एक डिजिट के ऊपर बार नहीं है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले जिस डिजिट पे बार नहीं है हम उसे डेसिमल प्लेस से पहले शिफ्ट कर देंगे। तो क्या करेंगे, पहले तो हम इस नंबर को लेट कर लेंगे कि ये x के बराबर है। अब उसके बाद मैंने क्या कहा, सेकंड स्टेप आपका ये रहेगा, जिस डिजिट के ऊपर बार नहीं है आप पहले उसको डेसिमल प्लेस से पहले शिफ्ट कर दो। तो शिफ्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पर 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब 10 से आप मल्टीप्लाई करोगे दोनों साइड्स पर तो क्या मिलेगा आपको, 10x आ जाएगा लेफ्ट हैंड साइड पर, और आर एच एस जो है वो हो जाएगा 2.35 बार। तो और इसको हम अब लेंगे इक्वेशन नंबर 1। हमेशा हम क्या करते थे, जो स्टार्टिंग में हम x लेट करते थे उसी को हम इक्वेशन नंबर 1 लेट कर लेते थे, लेकिन यहाँ क्या करेंगे, उस वाली इक्वेशन को हमने कुछ लेट नहीं करा। जब हम 2 को डेसिमल प्लेस से पहले ले आए, मतलब हमने जो डिजिट के ऊपर बार नहीं था उसको जब हमने डेसिमल प्लेस से पहले शिफ्ट कर दिया, अब आप गौर से देखो ये जो नंबर है डेसिमल के बाद हर एक डिजिट के ऊपर बार दिया हुआ है। अब इसको हम इक्वेशन नंबर 1 लेट करेंगे। तो अब ये जो आपका एक ये क्वेश्चन बन गया, ये बिल्कुल प्रीवियस एग्जाम्पल की तरह बन गया। ये आपने ले लिया इक्वेशन नंबर 1। अब हम नेक्स्ट स्टेप क्या करते थे, हर एग्जाम्पल में हमने क्या किया था, हमने जितने भी जितने भी डिजिट के ऊपर बार था हमने क्या किया, उनको शिफ्ट कर लिया था डेसिमल प्लेस से पहले। तो अब यहाँ दो डिजिट के ऊपर बार है तो क्या करेंगे, हम यहाँ दोनों साइड को मल्टीप्लाई कर लेंगे हंड्रेड के साथ। तो जैसे ही हमने दोनों साइड पे हंड्रेड की मल्टीप्लिकेशन करी तो एल एच एस आ जाएगा थाउजेंड एक्स और जो आर एच एस है वहाँ पर जो थ्री फाइव बार है उसमें से जो थ्री फाइव ये दोनों डिजिट जो है वो डेसिमल प्लेस से पहले शिफ्ट हो गई, तो आंसर आ गया यहाँ two thirty five point three five bar और इसको हमने ले लिया इक्वेशन नंबर टू। अब नेक्स्ट स्टेप क्या था, हम इक्वेशन नंबर वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे इक्वेशन नंबर टू में से। तो क्या करेंगे, thousand x is equal to two thirty five point three five bar में से हम माइनस कर देंगे ten x is equal to two point three five bar को। तो अब थाउजेंड एक्स में से अगर टेन एक्स माइनस हो गया तो आ जाएगा नाइन नाइन्टी एक्स और यहाँ पर थर्टी फाइव बार तो कैंसिल ही हो गया, क्या बचा टू थर्टी फाइव में से टू को अगर हम माइनस कर देंगे तो बचेगा टू थर्टी थ्री। तो इक्वेशन आ गई हमारे पास nine ninety x is equal to two thirty three. अब हम क्या कर लेंगे, लास्ट में हम x की वैल्यू निकाल लेते हैं इस इक्वेशन को सॉल्व करके। तो नाइन नाइन्टी एक्स अगर टू थर्टी थ्री के बराबर है तो x कितना होगा, x होगा two thirty three divided by nine ninety. Therefore, on converting 0.235 bar in the form of P by Q, we get 233 divided by 990. तो हम 0.235 बार को 233 डिवाइडेड बाय 990 भी लिख सकते हैं।
So thank you for watching. आज की क्लास के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon, जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Thank you. आप अपने डाउट्स, सजेशंस और आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके बताएं।